नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ, मस्त और ज़बरदस्त होंगे। सभी की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं, यह हमारी 15 मिनट वाली सीरीज है जिसमें हम काफ़ी संगठन पूरे कर चुके हैं। 12 से 13 संगठन हमारे हो चुके हैं। आज का जो हमारा संगठन है उसका नाम है SCO। क्या है? S E S C O. S C O की फुल फॉर्म होती है संघाई सहयोग संगठन, संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो आज हम इसको पढ़ने वाले हैं, जो कि आपके पीसीएस, यूपीएससी और आरओआरओ तीनों एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। तो शुरुआत करते हैं SCO, संघाई सहयोग संगठन। इसकी स्थापना कब हुई? तो जब स्थापना पूछा जाए तो आप बताएंगे 15 जून 2001 को इसकी स्थापना हुई थी। सचिवालय की बात करें तो बीजिंग, जो कि चाइना की राजधानी है, बीजिंग में इसकी इसका सचिवालय है। सदस्य देश 10 हैं, जो कि शुरुआत में तो सिर्फ 6 थे, फिर काफी टाइम बाद पाकिस्तान और भारत इसका सदस्य हुआ, जो कि सातवें आठवें नंबर पे, नौवें नंबर पे ईरान और दसवें नंबर पर बेलारूस। तो उद्देश्य की बात करें तो मध्य एशिया क्षेत्र में शांति, सुरक्षा एवं स्थिरता बनाए रखना इसका मुख्य उद्देश्य है। मध्य एशिया ये कौन सा क्षेत्र है अभी हम नक्शे के माध्यम से समझेंगे। 10 देशों को भी देखेंगे कौन कौन से वे 10 देश हैं। आधिकारिक भाषा, इसके सचिवालय की आधिकारिक भाषा कौन सी है? तो भैया एक तो है रूसी यानी कि रूस की भाषा, और एक है चीनी यानी चाइना की भाषा। ये दो भाषाएं इसकी कौन सी भाषा है? आधिकारिक भाषाएं हैं। इस पॉइंट पे सवाल बनते हैं आपके पीसीएस में, ठीक है। ये देख लीजिए, इसका लोगो है, लोगो से सवाल बनते हैं। बीच में ग्लोब है, ग्लोब पे नक्शा है, नक्शा पूरे दुनिया का नहीं है, यह नक्शा है आपके एशिया महाद्वीप का। तो ध्यान रखिए ये एशिया महाद्वीप का नक्शा है। किनारे पे पत्तियां हैं, ये पत्तियां बताती हैं शांति और सुरक्षा का प्रतीक है। दोनों तरफ आप देख सकते हैं। इस दोनों तरफ ऊपर देखिए चाइना भाषा पे कुछ लिखा हुआ है, इधर देखिए रूसी भाषा में कुछ लिखा हुआ है। तो आपको पता होना चाहिए ऊपर की तरफ चाइना और चीनी भाषा और नीचे की तरफ रूसी भाषा है। बीच में ग्लोब है जो कि पूरे जो बीच में जो लहरें, ये आपको ग्लोब के नीचे कुछ लहरें दिख रही होंगी जो कि व्यापार और निरंतरता का प्रतीक हैं। चलिए ये आपने लोगों को समझ लिया, आगे देखते हैं। तो शुरुआत कहाँ से होती है SCO की? शुरुआत होती है 1996 से, जब पांच, कितने पांच सदस्य संघाई फाइव, जिन्हें हम क्या कहते हैं, संघाई फाइव भी कहते हैं, इनके नाम से इसको जाना जाता है। जिसमें चीन क्या है, चीन है, रूस है, कजाकिस्तान है, किर्गिस्तान है और ताजिकिस्तान। ये पांच देश थे 1996 में जिन्होंने एक समूह बनाया अपने आपसी विकास करने के लिए, सुरक्षा के लिए। लेकिन समय के साथ इसमें बदलाव हुए और बाद में 2001 में संघाई, कहाँ पे, चाइना में एक जगह है संघाई, संघाई में SCO की स्थापना हुई, जिसमें उज्बेकिस्तान को उस वक्त छठे सदस्य के रूप में शामिल किया गया या जोड़ा गया। तो आप समझ गए कि 2001, 2001 से पहले 1996 में जो कॉन्सेप्ट था, वो जो समूह था, उसका नाम था संघाई फाइव। क्या नाम था? संघाई फाइव। जैसे ही इसका नाम, जिस, जैसे ही इसमें सन 2001 में छठा सदस्य, क्या नाम है उसका, उज्बेकिस्तान जोड़ा, तो इसका नाम क्या पड़ गया, SCO, Shanghai सहयोग संगठन। इतना क्लियर हुआ।
SCO चार्टर पर वर्ष 2002 में हस्ताक्षर किए गए थे और 2003 में इसे लागू किया गया। चार्टर का मतलब होता है ऐसा दस्तावेज जिसमें कुछ नियम और शर्तें होती हैं। भैया जैसे आपसी देश हैं, आपसी देशों को आपस में समझौता और शर्तें तो माननी पड़ेंगी, तो सब लोग आपस में उन शर्तों का पालन करेंगे, इसके लिए एक चार्टर, एक दस्तावेज बनाया जाता है। तो ये जो चार्टर है एससीओ में 2001 में इसकी स्थापना हुई, तो अगले ही वर्ष 2002 में सभी छह के छह सदस्यों ने इसमें हस्ताक्षर किए और 2003 से इसे लागू किया गया। ये तो थी यहाँ तक की कहानी। लेकिन इसके बाद क्या होता है, वर्तमान में 10 देश हैं, तो 10 आए कहाँ से? तो पहले देश 10 देश कौन से हैं, दस पहले ये देख लीजिए कि 10 देश कौन कौन से हैं। तो वर्ष 2017 में सोचिए, 2003 में लागू हो चुका है चार्टर, 2001 में उज्बेकिस्तान सदस्य बन गया था, तब से 2017 में अस्ताना में, अस्ताना क्या है, कजाकिस्तान, कजाकिस्तान की राजधानी है अस्ताना। अभी मैं नक्शे में सब देशों को दिखाऊंगा, टेंशन मत लीजिए। 2017 में अस्ताना में हुई बैठक में भारत और पाकिस्तान को पूर्ण सदस्य का दर्जा मिला था। तो इसका मतलब छह थे, अब दो और जुड़ गए, तो दो कौन कौन से जुड़ गए, भारत और पाकिस्तान, तो कितने हो गए? अब ये देखिए सातवें नंबर पर भारत और आठवें पे पाकिस्तान आप कह सकते हैं। ये कब हुआ? 2017 की बात है। अस्ताना सम्मेलन, अस्ताना में शिखर सम्मेलन हुआ था एससीओ का, वहां पर भैया भारत और पाकिस्तान को शामिल किया गया। किस कब की बात है? 2017 की बात है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एससीओ से अगर सवाल बनेगा तो यही बनेगा। तेईसवें शिखर सम्मेलन 2023 के दौरान ईरान आधिकारिक तौर पर एससीओ के नौवें सदस्य के रूप में शामिल हुआ। सातवां और आठवां तो यहां तक हो चुका था 2017 में। फिर 2023 में ईरान को भी, किसको, ईरान को नौवें सदस्य के रूप में एससीओ में शामिल कर लिया गया। दसवां सदस्य देखिए, चौबीसवें शिखर सम्मेलन कब, 2024 में, ठीक है। दसवां सदस्य बेलारूस, क्या नाम है, बेलारूस शामिल हुआ, ये इंपॉर्टेंट है। भारत द्वारा, यानी कि लेटेस्ट कौन सा है, तो दसवां सदस्य बेलारूस है। भारत द्वारा वर्ष 2023 यानी कि जब ईरान शामिल हुआ नौवें सदस्य के रूप में, तो उस वक्त इस जो एससीओ था संगठन है उसकी अध्यक्षता कौन कर रहा था, तो भैया भारत कर रहा था। पहली बार कर रहा था और भारत कर रहा था एससीओ की अध्यक्षता। उसी दौरान नब्बे, तेईसवें शिखर सम्मेलन में ही नौवें सदस्य के रूप में ईरान को शामिल किया गया। ये थे आप इसके दस सदस्य। अब दस सदस्यों को एक बार हम इसमें देख लेते हैं, आराम से देखेंगे। तो आप इसको ऐसे देखिए, यह है भैया हमारा चाइना, क्या है ये, ये है चाइना, ये है रसिया। कितने देश हो गए, दो देश। कजाकिस्तान जिसकी मैं कह रहा हूं कि अस्ताना में वो हुई है, शिखर सम्मेलन हुआ, तो कजाकिस्तान। उसके बाद ये देखिए किर्गिस्तान, ठीक है। फिर नीचे देखिए ताजिकिस्तान। इतने क्लियर, एक दो तीन चार पांच, इतना क्लियर है। अब आ जाइए इंडिया है, फिर देखिए पाकिस्तान, इधर देखिए ईरान, ये ईरान है, फिर देखिए इधर बेलारूस। इतना क्लियर है, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान है ना, एक काजिकिस्तान भी है, कजाकिस्तान हो गया, एक काजिकिस्तान भी है, इधर ही आएगा, ठीक है। तो ये कुल मिला के इसके कितने सदस्य हैं, एक दो तीन चार पांच, एक इधर होगा छह सात आठ नौवा ईरान और दसवां है भैया का बेलारूस। तो ये दस सदस्य हैं इसके।
आप पहचान सकते हैं। इस हिस्से को मध्य एशिया कहा जाता है। ये जो हिस्सा है इसको हम कहते हैं मध्य एशिया, याद रखना। तो मुख्यतः ये मध्य एशिया की सुरक्षा और शांति की बात करता है। आगे देखिए तो एससीओ वैश्विक आबादी के 40 परसेंट, कितने हम कह सकते हैं कितने 40 परसेंट वैश्विक सकल जीडीपी, सॉरी वैश्विक आबादी यानी पूरी दुनिया में जितनी आबादी है उसका 40 परसेंट प्रतिनिधित्व कौन करता है, कहाँ रहती है? एससीओ के जो 10 सदस्य है ना, 10 देश हैं, उनमें 40 परसेंट आबादी रहती है। एससीओ के 40 परसेंट, पूरी दुनिया की 40 परसेंट आबादी का प्रतिनिधित्व कौन करता है? एससीओ करता है। अगर वैश्विक जीडीपी की बात करें भैया, पूरे विश्व की जीडीपी की बात करें तो लगभग 30 परसेंट जीडीपी एससीओ प्रतिनिधित्व करता है। एससीओ के जो देश हैं वो 30 परसेंट विश्व की जीडीपी का प्रतिनिधित्व करते हैं। इससे हम एससीओ की महत्वता समझ सकते हैं। यूरोसिया की बात करें तो 60 परसेंट क्षेत्र को शामिल करता है, यानी पूरी दुनिया के अगर क्षेत्रफल की बात करें तो उसका 60 परसेंट हिस्सा कौन शामिल कर रहा है? एससीओ शामिल करता है। एससीओ के देश अपने आप में उसको शामिल करते हैं। तो आप समझ सकते हैं, चाहे वह क्षेत्र की बात हो, चाहे वह आबादी की यानी कि जनसंख्या की बात हो, या हम जीडीपी की यानी कि अर्थव्यवस्था की बात करें तो एससीओ का एक महत्वपूर्ण योगदान है। उसके बाद हम एससीओ के उद्देश्य को समझ सकते हैं कि एससीओ का आखिर उद्देश्य क्या है, क्यों बनाया गया, इसका मुख्य कार्य क्या होता है। तो सदस्य देशों के बीच आपसी विश्वास और सद्भावना को मजबूत करना इसका मुख्य कार्य है, मुख्य उद्देश्य भी है। अब सदस्य देश कौन से? तो जैसा कि मैंने बताया कजाकिस्तान का, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, आप देख सकते हैं, ये देखिए Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, China, China, Russia, India, Pakistan, Iran और बेलारूस, ये लगभग 10 सदस्य हैं। आपसी सहयोग और सद्भावना को बढ़ावा देते हैं। उसके अलावा राजनीतिक बात करें जाए, व्यापारिक मामले हो, प्रौद्योगिकी हो या संस्कृति के क्षेत्रों में सहयोग को बढ़ाना इनका मुख्य उद्देश्य है। शिक्षा, ऊर्जा, परिवहन, पर्यावरण संरक्षण आदि से आदि संबंधों को बढ़ावा देना एससीओ के उद्देश्य में शामिल है। क्षेत्र में शांति, सुरक्षा और स्थिरता सुनिश्चित करना, जो कि देखिए आप जो ये जितने भी आप पॉइंट पढ़ रहे हैं, आप किसी भी संगठन को उठा के देख लीजिए, सबके सबके महत्वपूर्ण जो बिंदु होते हैं यही होते हैं। मुख्य परीक्षा में आपको इन्हीं इन्हीं तर्कों पे बात करनी होती है, इन्हीं बिंदुओं पे बात करनी होती है। लोकतांत्रिक और निष्पक्ष अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था की स्थापना करना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो आप समझ सकते हैं कि एससीओ का वही सारे कार्य हैं जो सभी संगठन के होते हैं। शांति, सुरक्षा, विकास, आर्थिक सहयोग, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक सारे सहयोग को आगे बढ़ाना, आपसी क्या करना, लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थिरता बनाए रखना, निष्पक्ष अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक व्यवस्था का संचालन करना, आर्थिक व्यवस्था की स्थापना करना, ये सभी, ये सारे बिंदु आप समझ सकते हैं। किसी भी संगठन के बारे में पूछा जाएगा तो आप इन्हीं सारे बिंदुओं पर क्या करेंगे, अपना उत्तर लिखेंगे, क्योंकि सब में ऑल इन वन है। यानी आपने यहाँ आपने यहाँ याद कर लिया, आप किसी भी संगठन के बारे में आएगा तो आप मुख्य परीक्षा में इन बिंदुओं को लिख सकते हैं। एससीओ की संरचना की बात करें तो राज्य परिषद जो कि सबसे बड़ी इकाई है, सबसे सर्वश्रेष्ठ इकाई है, सबसे शीर्ष इकाई है, तो संगठन का सर्वोच्च निकाय जो आंतरिक और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर निर्णय लेता है, एक महत्वपूर्ण निकाय है राज्य परिषद। सेकंड नंबर पे सरकारी परिषद आता है, जिसका काम दो काम है, एक तो बजट संबंधी, दूसरा आर्थिक मामलों पर चर्चा करना। ये दो काम सरकारी परिषद के हैं। तो आप ध्यान रखिए राज्य परिषद सबसे ऊंची परिषद है, उसके बाद सेकंड नंबर पर सरकारी परिषद आती है।
फिर आता है विदेश मंत्रियों की परिषद। इसमें क्या होता है? इसमें संगठन की दैनिक गतिविधियों से संबंधित मुद्दों पर विचार करा जाता है, नियम, नियमावली बनाई जाती है। क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना, ये एक नई संस्था है जिसका मतलब एक स्थायी संस्था आप कह सकते हैं, परमानेंट है और बहुत महत्वपूर्ण है। आतंकवाद, अलगाववाद और उग्रवाद से निपटने के लिए स्थापित किया गया है, जिसमें भारत को काफी ज्यादा हेल्प मिलती है। जब सीमा पार से शराब की तस्करी की जाती है, मादक पदार्थों की तस्करी होती है, नशीले दवाओं का प्रतिबंध लगाने के बावजूद उनका प्रवेश भारत की सीमाओं में होता है, तो ऐसे में ये जो संगठन है ये हमें खुफिया आधार पे क्या देता है, सूचना प्रदान करता है भारत सरकार को। ऐसे में जो क्षेत्रीय आतंकवाद विरोधी संरचना है, इसको लेकर ये जो संस्था है ये भारत को क्या करती है, आतंकवाद, नक्सलवाद, उग्रवाद इत्यादि मुद्दों पर भी क्या देती है, सूचनाएं देती हैं, जिससे भारत में बड़ी घटनाएं होने से बच जाती हैं। तो हम कह सकते हैं कि एससीओ में इस तरह के एससीओ की ये संरचना है और इसके भारत के ये निहित अर्थ हैं। अगर हम एससीओ के फायदे देखें, महत्व देखें भारत के संदर्भ में, तो हम कह सकते हैं, अगर हम भारत के संदर्भ में भारत के लिए महत्व क्या है, भारत के लिए महत्व की बात करें तो आपको दो तीन महत्व हमेशा याद रखने हैं एससीओ के। तो पहला तो यह है कि मध्य एशिया, किसकी बात हो रही है, मध्य एशिया, जो कि देश अभी मैंने आपको दिखाया, मध्य एशिया के, मध्य एशिया के देशों के संग सहयोग, किसके संग, देशों के, मध्य एशिया के देशों के मध्य सहयोग। कहने का मतलब है भारत को सहयोग मिलता है किससे, मध्य एशिया के देशों से। अब मध्य एशिया के देशों के पास खास बात क्या है जो उनसे हम सहयोग लें, उनसे बात है उनके पास ऊर्जा संसाधन है, यूरेनियम है, पेट्रोल है। तो इस तरह के जो दूसरा नंबर पर अगर हम बात करें तो ऊर्जा संसाधनों में भारत को फायदा होता है, ठीक है। तीसरी बात करें तो मैंने जैसा कि बताया वैश्विक मुद्दे, कौन कौन से मुद्दे, वैश्विक, जैसे अभी बात हुई थी आतंकवाद की, वैश्विक मुद्दे, अभी हमारी बात हुई थी आतंकवाद पे। उसके अलावा नक्सलवाद, नशीले पदार्थ, हम बात करते हैं नशीले पदार्थ, है ना, जो मानव तस्करी है, इन मुद्दों पर इसका काम क्या है, मानव तस्करी। इन मुद्दों पर क्या करता है भारत, इनसे सहयोग लेता है। किससे सहयोग लेता है भारत, लेता है एससीओ जो सदस्य देश है उनसे सहयोग लेता है, और भारत को इससे काफी ज्यादा फायदा लगातार हुआ है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भैया क्या है, तो चौथा है एक पश्चिमी प्रभाव। क्या पश्चिमी प्रभाव, भारत के लिए महत्व बता रहा हूं, पश्चिमी प्रभाव। पश्चिमी प्रभाव का मतलब ये हो गया कि जो अमेरिका है ना, अमेरिका का दबदबा नहीं रहेगा यहाँ पे। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि आप देख सकते हैं चाइना, रशिया इतने पावरफुल देश अगर इस संगठन में शामिल हैं और ऐसे में भारत भी शामिल है, तो भारत को फिर अब अमेरिका अगर मान लीजिए कल के दिन पीछे हट जाता है, किसी मामले में सहयोग नहीं करता है या दबाव बनाता है, तो भारत के पास ये विकल्प के तौर पर है एससीओ, जिसमें चाइना और रशिया जैसे एशिया के देश शामिल हैं जो भारत को और मजबूती प्रदान करते हैं। तो ये भारत के लिए महत्व है। आपको समझ में आ गया होगा कि एससीओ क्यों इतना महत्वपूर्ण संगठन है और क्यों बार बार इस पर सवाल बनते हैं। यूपीएससी और पीसीएस में लगातार इस पर सवाल बने हैं। और चुनौतियों की बात की जाए, अब भारत के समक्ष चुनौतियां भी तो हैं।
अगर हम चुनौतियों की बात करें, चुनौतियाँ, क्या चुनौतियाँ हैं? तो एक दो चुनौतियाँ हैं। सबसे पहली चुनौतियाँ तो एक ही है कि इसमें पाकिस्तान भी है और चाइना भी, जिनसे अपनी बनती नहीं है। सरल भाषा में देखें तो पाकिस्तान प्लस चीन, ये दोनों देश इसमें शामिल हैं। ऐसे में आए दिन इनसे सीमा विवाद और अन्य विवाद होते रहते हैं। तो ऐसे में इन दोनों का साथ होना तो भारत के लिए क्या करता है, बैकअप के तौर पर रखता है कि बैकअप बैकअप कहें या भारत को पीछे धकेलता है, भारत की सुरक्षा की भावना को ठेस पहुंचाता है। ठीक है, ये हो गया पाकिस्तान और चीन पहला चुनौतियाँ। दूसरी चुनौती इसमें यह भी है भारत का कि भारत भारत और चाइना तो जो सीमा संघर्ष है, हम जैसे सीमा विवाद जो भारत को महत्वपूर्ण फैसले लेने पर रोकता है, या भारत और चीन चाइन के बीच, चीन चीन के बीच में हमेशा मतभेद बने रहते हैं। जब भारत और चीन, या इसको कहिए भारत और चीन या अन्य देश पाकिस्तान के साथ जब मतभेद बने रहते हैं, ऐसे में असुरक्षा की भावना होती है कि जो भारत है, असुरक्षा की भावना, कहने का मतलब यह है कि अगर जब ये संगठन बना है, दस देश हैं, लेकिन ये भरोसा नहीं है कि ये हमेशा संगठन रहेगा। क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि पाकिस्तान से भारत के रिश्ते अच्छे नहीं, चाइना के साथ भारत के रिश्ते ऐसे नहीं, ईरान के साथ उतने खास रिश्ते भारत के हैं नहीं। ऐसे में कल के दिन दबाव पड़ने पर हो सकता है कि पाकिस्तान और भारत भारत को इस संगठन से पीछे हासिल, पीछे होना पड़े, बाहर निकलना पड़े, या पाकिस्तान और चाइना मिलकर भारत के साथ षड्यंत्र रच सकते हैं। तो ऐसे मतभेद की स्थिति में एससीओ, हम एससीओ की बात कर रहे हैं कि एससीओ संगठन का अपना लंबा कोई अस्तित्व नहीं है। तो इस तरह की हमने एक आध चुनौतियाँ देख ली, महत्व देख लिए, उसके अलावा हमने देख लिया एससीओ की संरचना, एससीओ के उद्देश्य, और ये बेसिक जानकारी जो एससीओ के प्रीलिम्स में आपको काम आएगी। ठीक है, तो ये पूरी बेसिक जानकारी जो आपको पता होनी चाहिए। इस तरीके से अगला संगठन हमारा ओपेक होने वाला है, O P E C, OPEC, वो बहुत महत्वपूर्ण संगठन है, उसको समझेंगे क्योंकि बार-बार खबरों में रहता है। यह क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और यह भी बताइएगा कि भैया अगला संगठन आप क्या जानना चाहते हैं, ताकि मैं अगली बार जब वीडियो लाऊं तो उस संगठन पर जरूर लाऊं जो आपको लगता है कि हाँ इस पर लानी चाहिए। चलिए इस क्लास को यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।